नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूँ कैसे आप Advance Tax जमा कराएंगे ऑनलाइन। सिंपल है दोस्तों, आपको गूगल क्रोम पे आना है और यहाँ लिखना है income tax department लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको एक साइट दिखेगी income tax dot G O V dot in I E C F O portal, इस पर आ जाएंगे। जैसे इस पे आएंगे देखो इस प्रकार से आपको दिखेगा income tax G O V dot in, ठीक है। ये income tax का पोर्टल है। यहाँ पे आने के बाद आपको आना है e-Pay Tax पे। यहाँ पे आने के बाद आपको Advance Tax जमा कराने के लिए यहाँ पे पैन नंबर लिखना होगा, ठीक है, जिस भी पर्सन का, कंपनी का या फर्म का जमा करा रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे पैन नंबर लिख लेते हैं। फिर पैन नंबर को कंफर्म करना पड़ेगा। देन यहाँ पे लिखना होगा फ़ोन नंबर। आप फ़ोन नंबर कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं कि आपको वही फ़ोन नंबर लिखना है जो पैन के साथ लिंक है या उसी पर्सन का फ़ोन नंबर लिखना है जिसका यह पैन नंबर है। किसी का भी फ़ोन नंबर लिख सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए लिख लेते हैं फ़ोन नंबर। फ़ोन नंबर लिख लिया, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को लिखना होगा। चलिए ओटीपी को लिख लेते हैं। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। देन आपको जो भी अपने पैन नंबर दिया होगा उसका नेम दिखाएगा। नेम में शुरू के यहाँ पे फर्स्ट लेटर है, उसके बाद बीच के कुछ लेटर दिखाएगा, देन लास्ट लेटर दिखाएगा। तो आपको उसी से समझना है कि नाम क्या है। आपको खुद समझना होगा कि आपने जो पैन नंबर दिया उसका ये जो नाम आ रहा है वो सही आ रहा है, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे बहुत सारे चलान हैं, आपको बहुत सारे अलग अलग चलान दिखेंगे, उसमें से सही वाला जो चलान है वो सिलेक्ट करना है। तो Advance Tax के लिए income tax वाला जो चलान है उसको सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। यहाँ प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले सेलेक्ट करना होगा असेसमेंट ईयर। जिस भी असेसमेंट ईयर के लिए Advance Tax जमा करा रहे हैं, फॉर एग्जांपल के लिए तेईस चौबीस के लिए करा रहे हैं तो यहाँ से तेईस चौबीस सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। इसका फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस होगा, ठीक है। मतलब बाईस तेईस का अगर आप जमा करा रहे हैं फाइनेंशियल ईयर तो असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस लेना होगा। उसके बाद प्राइमरी हेड में यहाँ पे लेना होगा Advance Tax, ठीक है, जिसका कोड वन डबल जीरो होता है। यहाँ पे मेजर हेड ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, जहाँ पे बोलते हैं कि जो पर्सन है वो इंडिविजुअल है, उसकी वजह से अदर देन कंपनी सेलेक्ट है, देख सकते हैं अदर देन कंपनी डबल जीरो टू वन, क्योंकि पैन नंबर के बेसिस पे ऑटोमेटिक इसने सेलेक्ट कर लिया है। यही अगर आप एन एस डी एल की साइट पे करते थे तो यहाँ पे आपको उस तरह के हेड को सेलेक्ट करना होता था कि कंपनी डिडक्टी है या नॉन कंपनी डिडक्टी है। देख सकते हैं अदर देन कंपनी ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया। अभी उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है, यहाँ पे अमाउंट लिखना है टैक्स का। तो मैं आपको बता रहा हूँ, तो केवल समझा रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे केवल टेन रुपीज़ ले लिया मैंने, ठीक है। तो दस रुपये का Advance tax जमा करा रहे हैं, यहाँ पे टेन रुपीज़ ले लिया। और उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देखो पेमेंट के मल्टी ऑप्शन है, बहुत सारे अलग अलग ऑप्शन है यहाँ पे। जैसे कि पहला है Net Banking. Net Banking में देख सकते हैं कई सारे बैंक्स हैं जिनका आप यूज़ करके पेमेंट कर सकते हैं Net Banking के ज़रिए। अगर आप Net Banking इनमें से आपका बैंक नहीं है कोई भी, तो डेबिट कार्ड के ऑप्शन पे जाके यहाँ पे जिस भी बैंक का आपका डेबिट कार्ड है उसे सेलेक्ट करना है और उसके बाद आप पेमेंट कर पाएंगे। और आपका डेबिट कार्ड उस बैंक का है जो कि यहाँ पे लिस्टेड नहीं है, तो उस केस में Payment Gateway का यूज़ करेंगे। देखो यहाँ पे है Payment Gateway, अगर आपका डेबिट कार्ड यहाँ पे लिस्टेड नहीं है तो Payment Gateway से जाके भी पेमेंट कर सकते हैं। Payment Gateway मैं आगे बताऊंगा। उसके बाद आता है पे एट बैंक काउंटर। यहाँ पे पेमेंट के कई ऑप्शन है। देखो इस वाले ऑप्शन के अंदर आप बैंक के काउंटर पे जाके पेमेंट करा सकते हैं। अगर दस हज़ार से ज़्यादा का है तो बैंक के काउंटर पे आप पेमेंट नहीं करा पाएंगे। उस केस में आपको N E F T debit card या आर टी जी एस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना पड़ेगा। अभी R T G S N E F T का ऑप्शन, इस ऑप्शन के ज़रिए आप Challan को क्रिएट करेंगे, देन जिस भी बैंक का उस बैंक में ले जाके अपने आर टी जी एस की डिटेल को भर के पेमेंट करा सकते हैं। अभी आता है अगला final payment gateway. Payment gateway मेरा फेवरेट है, इसमें कई सारे पेमेंट के ऑप्शन है। देखो Payment Gateway ये तीन बैंक ऑफर कर रही है, कोटक महिंद्रा बैंक, केनरा बैंक और फेडरल बैंक। आप इनमें से किसी भी बैंक के गेटवे का यूज़ करके पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि अगर फेडरल बैंक का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे ले लिया फेडरल बैंक। फेडरल बैंक में जाने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, देन आपको Challan दिखाएगा कि देखो आप जो पेमेंट कर रहे हो उसके Challan की डिटेल ये है। जैसे कि असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस आ गया, फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस आ गया, मतलब बाईस तेईस के जमा कर रहे हैं तो असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस आएगा। देन Advance tax यहाँ पे सेलेक्ट हो गया, ये टैक्स का अमाउंट आ गया। उसके बाद पे नाउ पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे, इसको आपको रीड करना है। देन अग्री पे क्लिक करना है टर्म्स एंड कंडीशंस को। तो यहाँ पे क्लिक कर दिया और उसके बाद सबमिट टू बैंक पे जाऊँगा। अभी देखो फेडरल बैंक का ये ऑप्शन आ गया। देखो यहाँ पे फेडरल बैंक का मतलब है कि किसी भी बैंक से पेमेंट कर सकते हैं, ये नहीं कि केवल फेडरल बैंक में आपका अकाउंट हो। फेडरल बैंक का मतलब होता है ये एक तरह से थर्ड पार्टी बैंक होती है जो सभी बैंक की पेमेंट को एक्सेप्ट करती है, ठीक है। अभी पे नाउ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे भी पेमेंट के मल्टी ऑप्शन है, स्मार्ट चेकआउट है, कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। कार्ड का मतलब हो गया डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, किसी भी कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। Net Banking का यूज़ करके कर सकते हो। Net Banking में सभी बैंक के ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं इसके अंदर। चाहो तो आप यूपीआई का यूज़ करके पेमेंट कर सकते हो।
अगर आपको यूपीआई का यूज़ करके पेमेंट करना है तो यूपीआई पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको लिखना होगा यूपीआई नंबर, ठीक है, फिर पे पे क्लिक करना होगा। तो दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट कर लेंगे इस प्रकार से आपको income tax का Challan Receipt मिलेगा, जो आपने जमा कराया होगा advance tax का, उसका आपको इस प्रकार से Challan Receipt मिलेगा, जहाँ पे B R S code, challan number और डेट होगी पेमेंट की, ठीक है, कितना अमाउंट पे किया वो डिटेल सारी आपको यहाँ पे मिलेगी। तो इस प्रकार से आपको चालान मिल जाएगा। तो समझ गए दोस्तों, ऐसे आपको पेमेंट करनी है advance tax की income tax की साइट पे आके। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।